Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, आज की इस video में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप Paytm Mall एप्लीकेशन पे account kaise bana सकते हैं। Paytm Mall एप्लीकेशन एक शॉपिंग ऐप है, जैसे आपकी अमेज़न, फ्लिपकार्ट, ये शॉपिंग साइट्स हैं जहां पे आप कुछ भी शॉपिंग कर सकते हैं। वैसे ही Paytm Mall ऐप से भी आप शॉपिंग कर सकते हैं। इसका account बनाना मैं आपको आज इस video में सिखाने वाला हूँ। तो video को शुरू करने से पहले मेरी लास्ट video पे जिसका सबसे पहला कमेंट था उसका चैनल आपको मेरी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा, तो प्लीज़ जाके इनके चैनल को सपोर्ट कीजिए और इनके चैनल का लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, वहां से जाके भी इनके चैनल को ज़रूर चेकआउट करें और इन्हें अपना पूरा पूरा सपोर्ट करें। अब इस video को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई video की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो Paytm Mall एप्लीकेशन पे account बनाने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर के अंदर जाना है। प्ले स्टोर ओपन कर लेंगे और यहाँ पे आपको सर्च करना है। यहाँ पे लिखेंगे हम Paytm Mall, ठीक है, सर्च करेंगे उसे तो ये सबसे ऊपर ही आ जाएगी, आप देख सकते हैं। इसके ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ से इसे इंस्टॉल पे क्लिक करके इसे अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। तो मैं इसे यहाँ पे जल्दी से इंस्टॉल कर लेता हूँ। ये अभी हो जाएगी इंस्टॉल, नाइन एम बी का ही है, ठीक है, ज़्यादा बड़ी भी नहीं है एप्लीकेशन। तो ये इंस्टॉल हो जाएगी, इंस्टॉल हो रही है, अब देख सकते हैं आप, आप। तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं यहाँ पे जब तक इंस्टॉल होती है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये इंस्टॉल हो गई। अब यहाँ से आप ओपन का ऑप्शन आ रहा है, तो सिंपल आपको इस ओपन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो सबसे पहले ये आपको लैंग्वेज चुनने को बोलेगा, आप कौन सी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे इंग्लिश, हिंदी, तमिल, मराठी, तेलुगु, जो भी आप चाहें वो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इंग्लिश ही सिलेक्ट रहने दिया है। उसके बाद नीचे कंटिन्यू का जो ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। लैंग्वेज सेटअप कंप्लीट हो गया हमारा। अभी हमें बोल रहा है to make changes phone calls, ठीक है, ये हम अलाउ या डिनाई, यहाँ पे हम अलाउ करेंगे। तो ये हमारे सामने Paytm Mall का जो है होम पेज आ गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे account kaise banana है आप देख सकते हैं। यहाँ पे नीचे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दे रखे हैं, होम, फैशन, टॉप डील्स, बाज़ार, माई प्रोफाइल, प्रोफाइल, ठीक है। तो आपको यहाँ पे प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है, जो सबसे लास्ट में है बॉटम राइट कॉर्नर में, उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी और यहाँ पे आपको ये बोलेगा कि आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है, क्रिएट ए न्यू account, अपना फ़ोन नंबर डाल के। तो मैं यहाँ पे जल्दी से अपना फ़ोन नंबर डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने नंबर डाल दिया है। इसके बाद हमें प्रोसीड सिक्योरली जो ऑप्शन है इसके ऊपर यहाँ पे सबसे पहले डन कर लेंगे।
और यहाँ पे ये ऑटोमेटिक ऑटो ओ ले लिया इसने, ठीक है, क्योंकि ये नंबर मेरा इसी फ़ोन में है तो इसने ऑटोमेटिक ओ टी पी यहाँ से लेके इसमें लॉगिन कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे अब बोल रहा है मुझे एक्सेस अकाउंट, ठीक है, ये आपका जो है उसे आप क्रिएट ए न्यू अकाउंट करना चाहते हैं या लॉगिन टू एग्जिस्टिंग अकाउंट करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे क्रिएट ए न्यू अकाउंट पे क्लिक करूँगा तो यही ऑप्शन खुल के आ गया है। तो मेरी ये प्रोफाइल यहाँ पे बन चुकी है, यहाँ पे अकाउंट बन चुका है। अब यहाँ पे एडिट प्रोफाइल जो है ये इसके सामने जो एरो आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको यहाँ पे अपना नाम डालना है, ईमेल एड्रेस डालना है और फ़ोन नंबर तो आपका हो ही जाएगा जब आप इसमें लॉगिन करेंगे, क्रिएट करेंगे अकाउंट, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ डाल देनी है आपको और आपका सक्सेसफुली अकाउंट बन जाएगा। तो इस तरीके से आप Paytm Mall एप्लीकेशन के अंदर अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट video में मैं आपको इससे शॉपिंग करना सिखाऊंगा।
तो फ्रेंड्स, अब आप ये अच्छे से सीख गए होंगे कि Paytm Mall एप्लीकेशन के ऊपर आप अपना अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं। अब मैं अगली video में आपको बताऊंगा कि Paytm Mall एप्लीकेशन से आप शॉपिंग कैसे कर सकते हैं, उससे कोई भी ऑर्डर आप कैसे कर सकते हैं। तो तब तक के लिए जुड़े रहिए मेरे इस चैनल के साथ। और अगर आपको video अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और video से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.